Hi friends, welcome back to my channel healer of the ages 1111। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी बहुत अच्छे से रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं करने जा रही हूँ रीडिंग 2023 जो नया साल आ रहा है उसका, और बताने की कोशिश करूँगी कि ये जो पूरा साल है इसमें आपकी एनर्जी कैसी रहेगी, क्या सरप्राइजेस, क्या चेंजेस आपके लाइफ में हो सकते हैं, आपके पर्सनल लाइफ में, आपके Professional life में, आपकी अगर कोई विश है वो मैनिफेस्ट हो सकती है या नहीं, क्या ऑब्स्टिकल्स है, उससे बाहर कैसे निकल सकते हैं, हम सारे चीज़ों पर आज फोकस करेंगे। तो आज की ये जो रीडिंग है ये मैंने तीन पाइल्स में डिवाइड की है। आप देख सकते हैं आपके पास तीन ऑप्शन हैं। आई होप आपको दिख रहे होंगे। तो अगर आप पाइल नंबर वन के साथ जाना चाहते हैं तो आपके लिए कार्ड है साइंस एंड रिमाइंडर्स। तो अगर आपको ये वाला कार्ड पसंद आता है तो आप पाइल नंबर वन की रीडिंग देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर टू के लिए है आपके पास मैनिफेस्टेशन का कार्ड, तो आप इस वाले ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। और ऑप्शन नंबर थ्री के लिए है आपके पास सरेंडर का कार्ड। ये टोटल आपकी इंट्यूशन के ऊपर रीडिंग है। आपकी इंट्यूशन जिस पाइल के तरफ भी जाना चाहती है, मैंने इसलिए कैमरा को क्लोजअप कर दिया है। आप देख लो, स्क्रीनशॉट लेना है आप स्क्रीनशॉट ले लो, और जो भी कार्ड आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है आप उसकी रीडिंग देख सकते हैं। रीडिंग शुरू करने से पहले मैं ज़रूर बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि एक generalreading है, जितना आपसे एनर्जी रेजोनेट करती है उतना आप रख सकते हैं, बाकी जाने दे सकते हैं। टाइमलेस है क्योंकि ये पूरे साल की रीडिंग है, तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचे आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऑलराइट, तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं रीडिंग पाइल नंबर वन से, और देखते हैं कि अगर आपने ये कार्ड सेलेक्ट किया है तो आपका ये पूरा साल 2023 कैसा जाने वाला है। Hi pile one, welcome to your reading. तो अगर आपने सेलेक्ट किया है ये वाला कार्ड साइंस एंड रिमाइंडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आपकी रीडिंग। और हम सबसे पहले रीडिंग को जो स्टार्ट करेंगे करेंगे मेजर आर्काना कार्ड से। हम देखना चाहते हैं कि पूरे साल में आपकी सबसे स्ट्रॉन्ग एनर्जी क्या रहेगी। ऑलराइट, तो इससे हम सबसे पहले कार्ड्स निकालेंगे और फिर हम बाकी के कार्ड्स को देखेंगे। ऑलराइट, वाह, पहले ही लवर्स का कार्ड आ गया आपके लिए। चलिए देखते हैं आपकी सबसे पहली एनर्जी कौन सी रहेगी। Let's see.
Pile number one जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है, let's see. Okay, oh wow, <laughs> आपने देखा था सबसे पहले आपके लिए यही कार्ड निकल कर आया था, pile number one the lovers, और फिर से यही कार्ड आ गया आपके लिए। All right, high priestess. Okay, तो सबसे पहले मैं बात करूंगी इस कार्ड लवर्स की। तो मैं आपको सबसे पहले इस कार्ड को देखकर यही बोलना चाहूँगी फ्रेंड्स कि हो सकता है आप में से कई लोग जो ये रीडिंग देख रहे हैं, हो सकता है आप, अ, ट्विन फ्लेम या सोलमेट जर्नी में हैं, या फिर आप अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आपके मन में कहीं ना कहीं एनर्जी है कि आपको आपका डिज़ायर्ड पार्टनर मिले। काफ़ी लोग यहाँ पर ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने इस पाइल को सिलेक्ट किया है। आपके मन में ऐसे सवाल उठते हैं कि हो सकता है आप अभी सेपरेटेड हो, या फिर आपका Relationship टूटा है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपकी इंट्यूशन हमेशा आपको गाइड करती रही है। जब भी आप किसी ऐसे Relationship में पड़े हो जहाँ पे आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है बट आपको मिला कुछ नहीं है, आपके मन में वो डिज़ायर्ड पार्टनर की बहुत लंबे समय से तलाश है और आपकी इंट्यूशन भी कहीं ना कहीं आपको हमेशा इस तरफ ले जाती है कि ये वो नहीं है, ये वो नहीं। एक तलाश हमेशा आपके अंदर जारी रहती है कि आपको आपका डिज़ायर्ड पार्टनर चाहिए। कहीं ना कहीं अगर आप किसी रिलेशन में हैं और अगर आपको पता है कि आप ट्विन फ्लेम को अपने जानते हो, या फिर अगर आप ट्विन फ्लेम या सोलमेट जर्नी में हो, तो मैं ये भी बताना चाहूँगी कि आपकी जर्नी जो है ये पूरे साल स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगी। इतनी स्ट्रॉन्ग का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि काफ़ी फ्रूटफुल रहने वाला है। ये जो पूरा साल रहेगा आपके लिए 2023 उतार चढ़ाव से भरा रहेगा, क्योंकि जब भी हमारे लाइफ में ट्विन फ्लेम या सोलमेट्स आते हैं तो वो हमें कुछ ना कुछ लेसन सिखाने आते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि हम अपने डिज़ायर्ड ट्विन फ्लेम या सोलमेट के साथ हमारी शादी हो पाती है। ये टफ होता है बट इम्पॉसिबल तो नहीं होता। ट्विन फ्लेम के साथ जर्नी में एक चीज़ होती है कि ये कहीं ना कहीं आपके ट्रिगर पॉइंट्स को, जो काम आप मान लो नहीं करना चाहते, जिस रास्ते आप आगे नहीं बढ़ना चाहते, मान लो फॉर एग्जांपल मैं आपको देती हूँ कि आपको मान लो कोई काम पसंद नहीं आ रहा है और आप बहुत फ्रीक्वेंटली जॉब चेंज कर रहे हो, या आपका किसी जॉब में मन नहीं लग रहा है, या फिर आपकी कोई हॉबी है, आपको पता है आपके अंदर ये टैलेंट है बट आप उसका इनिशिएटिव नहीं लेना चाहते हो, तो ये ट्विन फ्लेम अगर आपकी ज़िंदगी में आते हैं या सोलमेट अगर आपकी ज़िंदगी में आते हैं तो ये आपके उस पॉइंट को ट्रिगर करते हैं, आपको, आपको चैलेंज करते हैं, आपके सामने ऐसे ऐसी बातें कहते हैं जिससे आपको लगता है कि अच्छा मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं कर सकता। फिर वो जब आपको ट्रिगर करते हैं फिर आप उस काम को करते हो और ऐसे करके वो आपकी ज़िंदगी में आपको आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, इनके साथ जिनका भी Relationship रहता है ट्विन फ्लेम के साथ, ये अप डाउन से भरा हुआ रहता है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि बहुत स्मूथ रहती है, बहुत स्मूथ तो बिल्कुल भी नहीं रहती है। धीरे धीरे आप जर्नी में आगे बढ़ते हो, अप्स डाउन्स रहते हैं और अगर डिवाइन ने चाहा तो डेफिनेटली आपके ट्विन फ्लेम आपकी ज़िंदगी में आते भी हैं, उनके साथ आपकी शादी भी होती है। जर्नी आपकी through out till the end ऊपर नीचे ही रहती है, बट बॉन्ड इतना स्ट्रांग होता है। बट आपको ये बात मैं ज़रूर बताना चाहूँगी क्योंकि उसके साथ आपके लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड आया है। इस, इसका मतलब ये है कि काफ़ी लोग जिन्होंने पाइल नंबर वन को सिलेक्ट किया है, आप जानते हैं कि आपके डिवाइन काउंटर पार्ट कौन है। हो सकता है आप इनसे मिल चुके हैं, जानते हो, या किसी पर्सन को देखकर आपको ऐसा लगता है नहीं यही है वो, और वो पर्सन हो सकता है आपको कोई जवाब ना दे रहे हो, या फिर आपका ऑन एंड ऑफ Relationship हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि अभी आप करंटली जब आप ये रीडिंग को देख रहे हैं तो वो आपसे दूर चले गए हैं या फिर किसी और को कमिटमेंट दे दी है। तो universe आपसे यही कहना चाहती है कि अगर ये आपके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं या फिर आपके ट्विन फ्लेम या सोलमेट है, और अगर ये आपके हैं तो ये डेफिनेटली आपके पास वापस आएंगे, क्योंकि ये कार्ड देखो आपने देखा ही था, शफल से पहले गिरा था, फिर मैंने शफल किया आपके सामने, फिर ये कार्ड है। इसका मतलब ये है कि इनके साथ आपकी इस पूरे साल में जर्नी तो डेफिनेटली चलेगी, आपकी इंट्यूशन आपको टाइम टू टाइम गाइड करती रहेगी। अप्स डाउन से भरा होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि बहुत स्मूथ होगा, बहुत गार्डन गार्डन सी एनर्जी होगी। देखिए जो होती है जर्नी, जो भी स्पिरिचुअल लाइन में रहते हैं वो आपको बिल्कुल वही बताएंगे जो होता है। ऑल राइट, तो ऐसा नहीं है कि वो हमेशा आपको दुख देंगे, वो दुख नहीं देते हैं। ये बात मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं। स्ट्रांग नहीं रहेंगे इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो चाहेंगे वो होगा, नहीं, वो हमेशा आपकी ज़िंदगी में आएंगे आपको एनकरेज करने के लिए, आपको आगे बढ़ाने के लिए। और जैसे ही आप उस लाइफ, उस पाथ में या फिर उस सिचुएशन से आप आगे बढ़ जाओगे, फिर वो पीछे आ जाएंगे, फिर उनको ट्रिगर करना पड़ेगा। ये ऑल्टरनेटिव होता है, कभी आप करते हो किसी को, कभी वो आपको करते हैं, और ये जर्नी ऐसी ही चलती है। तो ये तो रहा भैया आपके ट्विन फ्लेम की बातें। और हाई प्रीस्टेस का कार्ड भी ये बताता है कि पूरे साल आपकी जो इंट्यूशन रहेगी वो काफ़ी अच्छे से you know काम करेगी। हो सकता है आप जो रीडिंग देख रहे हैं इनमें से काफ़ी लोग यहाँ पर हो सकते हैं स्कॉर्पियन राशि के हों, एक्वेरियस की एनर्जी है यहाँ पे, जेमिनाई लीब्रा की भी एनर्जी है। तो हो सकता है आप रीडिंग जो देख रहे हैं आप एयर साइन के हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है यहाँ पे साजिटेरियस भी है, तो हो सकता है आप फायर साइन से हो, sun moon rising. All right, अब हम बाकी के कार्ड्स को निकालते हैं और देखते हैं कि पूरे साल की एनर्जी में और क्या होने वाला है आपके लिए। वाओ, पहला ही कार्ड आया है आपके लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का। Okay, four of cups, hmm all right, we have king of pentacles. Okay, We have ten of swords. पहले हम इन कार्ड्स की बात कर लेते हैं, फिर हम बाकी के कार्ड्स निकालेंगे। देखिए, सबसे पहला कार्ड आपके लिए जो आया है, आया है एस ऑफ वॉन्ड्स का। ये कार्ड कहीं ना कहीं बात करता है कि आपको इस पूरे साल में अपने आप पर ध्यान देना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सेल्फ लव, सेल्फ केयर की। हो सकता है आप में से जो लोग रीडिंग देख रहे हैं उनका मन ऐसा है कि जब भी आपकी ज़िंदगी में कोई आता है, कोई आता है का मतलब ये नहीं है कि हमेशा लव Relationship की मैं बात करूं, कोई आता है का मतलब होता है कि चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर हो, आपके फ्रेंड्स हो, आप हमेशा ज़रूरत से ज़्यादा उनके लिए करते हो। आप हमेशा you know boundary को पार करके लोगों के लिए करते हो, आप उन्हें अपना बना लेते हो, आपको लगता है कि ये बहुत अच्छा है, कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, आप अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स देते हो। बट जब आपको रिटर्न कुछ मिलने का होता है तब आपको कुछ नहीं मिलता, आप अकेले रह जाते हो। तो ये साल आपको सबसे पहला जो लेसन, जो मैसेज देना चाहता है वो ये है कि आप अपने सेल्फ केयर के प्रति ध्यान दें, खुद को सबसे पहले प्यार करें। अगर आप एक अच्छे Relationship को मैनिफेस्ट कर रहे हो तो universe आपसे डेफिनेटली ये कहना चाहती है कि जिस दिन आप अपने आप से प्यार करना स्टार्ट करेंगे उस दिन जिनका भी प्यार आप पाना चाहते हो ना, वो प्यार डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में आएगा। ये कार्ड कहीं ना कहीं ये भी बता रहा है कि ये जो पूरा साल रहने वाला है, ये जो कार्ड आपने सिलेक्ट किया है, इस साल कहीं ना कहीं आपकी इंटेलेक्चुअल, आपकी एनर्जी, आपका सोच, आप किस तरीके से बात करते हो, किस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करते हो, ये सारी बातें बहुत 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 ज़्यादा मैटर करने वाली है। मुझे इस कार्ड से एक और मैसेज ये भी मिल रहा है आपके लिए कि हो सकता है कि पहले कभी आपने अपने आप के ऊपर ध्यान नहीं दिया, अपने आप को लेकर कभी इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया, क्योंकि हमेशा आपको लगा कि मेरा तो सब कुछ हो जाएगा, बट जो भी है मेरी लाइफ में, आपकी फैमिली है, आपके लव्ड वंस है, उनका ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट universe आपसे ये भी कहना चाहती है कि ये जो साल है ये आपका है और इस साल में आप अपने आप को, आपका जो ट्रू सेल्फ है उसको पहचानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसलिए आपको अपने आप के ऊपर सबसे पहले ध्यान देने की ज़रूरत है। अगला कार्ड आपके लिए आया है फोर ऑफ कप्स का। ये कार्ड कहीं ना कहीं बताता है कि यस, जैसे कि मैंने बोला, काफ़ी लोग यहाँ पर हो सकते हैं जो ट्विन फ्लेम या सोलमेट जर्नी में हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि ये जो लोग आपके ज़िंदगी में आते हैं ये पल भर के लिए आते हैं, आपको कुछ चीज़ों में ट्रिगर करते हैं और चले जाते हैं। तो कोई भी पर्सन, मैं आपको ज़रूर बोलना चाहूँगी कि कोई भी पर्सन हमारे लाइफ में जो है गलत समय पर नहीं आता या गलत इंसान हमारे ज़िंदगी में नहीं आता। हमारे लाइफ में हमेशा दो तरीके के पर्सन आते हैं। एक पर्सन आते हैं हमें कुछ देने के लिए, लाइक प्यार हो गया, विश्वास हो गया, केयर हो गया, काइंडनेस हो गई, और दूसरे पर्सन हमें कुछ सिखाने के लिए आते हैं जो चीज़ें हम नहीं सीखना चाहते, या universe जब हमें सिखाना चाहती है तब जब हम उस चीज़ को इग्नोर करते हैं ना, तो universe अपने तरीके से ऐसे लोगों को भेजती है। तो अगर आपका लास्ट ईयर यानी कि 2022 में अगर आपका हार्ट ब्रेक हुआ है, आपके रिश्ते टूटे हैं, भरोसा टूटा है, दोस्तों के प्रति विश्वास टूटा है, अगर आप कभी अकेला महसूस किया, अगर आपको लगा है कि नहीं मेरी जर्नी सोल जर्नी है, तो ये इसीलिए हुआ है ना कि आपको पता चले कि आपकी ट्रू सेल्फ क्या है, आपके अंदर क्या पावर है, आप कैसे आगे बढ़ सकते हो, कैसे अपनी ज़िंदगी में अकेले चलकर अपना मुकाम हासिल कर सकते हो। क्योंकि ये साल कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा ट्रस्ट मी अबंडेंस लेकर आ रही है। सिर्फ प्यार को लेकर नहीं, आपके पैसे रुपए को लेकर, आपकी सोच को लेकर, आप जिस नज़रिए से लोगों को देखते हो उसको लेकर, आपके पूरे थॉट को ये साल जो है चेंज करने वाली है। आप इस लड़की की फ़ोटो को जो देख रहे हो, आप देख रहे हो कि ये सोच रही कि इसने ये तीनों कप्स जो हैं इसके सामने, ये इसने गवा दिया, ये इसकी ज़िंदगी से चला गया। तो universe आपको ये मैसेज भी देना चाहती है कि ये जो आने वाला अबंडेंस है ये आपकी लाइफ में अभी आने वाला है, वो भी 2023 में। तो जो चला गया है उसके बारे में अफसोस मत कीजिए, जो आने वाला है उसके ऊपर ध्यान दीजिए। और देखिए आने वाला का भी कार्ड आया, आपके लिए कार्ड आया है किंग ऑफ पेंटिकल्स का। तो यस, अगर आप कहीं ना कहीं अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो यस, कोई ऐसा पर्सन आ सकता है जो बहुत ही ज़्यादा अबंडेंट हो, रिच हो, अच्छे फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करता हो। ज़रूरी नहीं है आप जिस शहर के हो वहीं से हो, अगर वहाँ रहते भी हैं बट उनका काम जो है हो सकता है बाहर का हो, देश से बाहर रहते हो, जिस भी कंट्री में आप रहते हो वहाँ से बाहर रहते हो। काफ़ी ज़्यादा इंटेलेक्चुअल, शांत और कहीं ना कहीं एनिमल लवर ये हो सकते हैं। इनकी फैमिली तो अबंडेंट है ही, इनकी फैमिली तो रिच है ही, बट इस पर्सन का जो क्वालिटी हो, चाहे आप किसी मेल के लिए देख रहे हैं या फीमेल के लिए, तो ये पर्सन कहीं ना कहीं जो भी आपके लाइफ में आएँगे ये आपके ज़िंदगी में स्टेबिलिटी लेकर आएँगे। इनमें वो बचपना नाम की चीज़ तो नहीं है, बहुत ज़्यादा मैच्योर एनर्जी है। एज भले ही इनकी कुछ हो, कुछ भी हो, इनमें एक मैच्योरिटी है, इनमें समझ है और चीज़ों को कैसे हैंडल करना है ये भी इन्हें बहुत अच्छे से आता है। अगर मैं आपके Personal life की बात करूँ तो ये कार्ड ये भी बताता है कि ये जो पूरा साल है इसमें कहीं ना कहीं आप सेविंग करना सीखोगे, पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करना है, राइट टाइम पे राइट जगह कहाँ पैसे लगाने हैं, किस वक्त में पैसे को सेव करना है, पैसे को लेकर क्या करना है। अगर आपको पैसे रुपए की दिक्कत हुई है लास्ट कुछ ईयर्स में, तो इस साल में आप सेविंग भी करोगे और कहीं ना कहीं आप अपनी चीज़ों को लेकर जो भी आपके डिज़ायर मैनिफेस्टेशन है कि आपको ये चाहिए, वो चाहिए, ये ख़रीदना है, वो ख़रीदना है, वो सारी चीज़ें आप एक एक करके खुद ही करोगे और आपको एक टाइम के बाद बिलीव ही नहीं होगा कि ये मैं ही हूँ जो कर रहा हूँ, और ये चेंजेस आपको बहुत जल्दी दिखेगा। यस, जैसे कि मैंने बोला था आपके लिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया, तो काफ़ी लोग यहाँ पर ऐसे हो सकते हैं जिनका ऐसा है कि लास्ट ईयर यानी कि 2022 में हो सकता है कि आपने बहुत सारे रिश्ते गंवाए हैं, बहुत सारे लोग आपको छोड़ कर गए हैं। सिर्फ लव रिलेशन नहीं, आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके फैमिली के लोग हो सकते हैं, या फिर आपने उन लोगों से अपना मुंह मोड़ा है और आप देखो लाइट की तरफ जा रहे हो, आप एक अंधेरे से लाइट की तरफ मूव ऑन कर रहे हो। तो ये एक पॉजिटिविटी है, ये एक कार्ड ऐसा है जो दर्शाता है कि जो चला गया है उसको आप वापस लाकर उनको मैनिफेस्ट करके कि वो चले गए हैं वही अच्छे थे। universe जो भी हमारे लिए करती है ना, वो हमारे बहुत अच्छे के लिए करती है। फॉर द टाइम बीइंग हमें ऐसा लगता है कि नहीं वही था या उसी को होना चाहिए था। कभी गहराई में सोचकर ज़रूर देखना आप, क्योंकि आपकी इंट्यूशन आपको बताती होगी। मुझे पता है काफ़ी लोग अपने इंट्यूशन को मानते भी नहीं है जो ये पाइल देख रहे हैं, बट आप कभी सोच कर देखना अगर आप मेडिटेट करते हो तो कि जो भी इंसान गया है वो क्यों गया है, क्या लेसन इस पर्सन ने आपको सिखाया है, क्या आपको सीखने की ज़रूरत है। तो अगर आपने इस पर्सन के जाने के बाद अगर आपने बहुत रोया है, बहुत you know अपने आंसू गंवाए हैं, आपने बहुत ऐसा दिन हुआ है कि आपने किसी से बहुत लंबे समय तक बात नहीं की है, तो universe आपको ये भी कहना चाहती है ना कि जो लेसन उन्होंने सिखाया है उसको लेकर ज़रूर सोचें, क्योंकि ये जो भी पर्सन आपकी ज़िंदगी से गए हैं इन्होंने कुछ ना कुछ लेसन तो आपको ज़रूर दिया होगा। उस लेसन को ध्यान रखते हुए आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े, और अगर आप उस हिसाब से आगे बढ़ेंगे ना तो आपकी जो जर्नी है, जो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लग रहा है ना कि 2022 तो अच्छा नहीं था, अब क्या होगा, मैंने तो सब कुछ गंवा दिया, अब मेरी लाइफ में कुछ बचा नहीं है, तो अब आप देखोगे कि एक नई शुरुआत करने वाले भी आप ही होंगे। ऑल राइट, चलिए देखते हैं और क्या कार्ड्स आते हैं आपके लिए 2023 के लिए। देखो जो चला गया है 2022 में उसे हम वापस ला नहीं सकते, बट हाँ इनमें से कई लोग ऐसे हो सकते हैं जो लोग चले गए हैं वही शायद आपके असली पार्टनर हो सकते हैं या फिर डिज़ायर्ड पर्सन हो सकते हैं। तो जिसे जाना है वो जाए, जिसे आना है आए। देखो मैं आपको एक बात बताती हूँ, अगर हम किसी से सच में बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, अगर आप सच में प्यार करते हैं किसी से, चाहे वो आपका कोई दोस्त हो, कोई फैमिली मेम्बर हो, और अब अगर वो आपके साथ रहकर उसे ऐसा लग रहा है कि आपने उसे बांध के रखा है या फिर आपको बहुत ज़्यादा उनको लेकर इनसिक्योरिटी होती है कि वो यहाँ ना चला जाए, वहाँ ना चला जाए, ऐसे आप कभी प्यार को रोक नहीं सकते। अगर आपका कोई सच में डिज़ायर्ड पार्टनर है या फिर अगर सच में आपसे कोई प्यार करता है तो आप कितना भी उस पर्सन को बांध लो वो रहेगा नहीं। और अगर वो आपका सच्चा पार्टनर है तो अगर आप उन्हें खुला छोड़ देते हो कि जाओ आपको जो मन में आए वो करो, आप खुश रहो, बस आपकी खुशी में हमारी खुशी है। आप देखना अगर वो आपके सच्चे पार्टनर होंगे ना, वो आप ही के पास रहेंगे, वो आप ही के पास रहकर सब कुछ करेंगे, ना वो चीटिंग करेंगे, ना वो किसी और के साथ टाइम देंगे, वो कुछ ऐसा काम नहीं करेंगे जो आपको हर्ट कर सके। बहुत समय हमें you know past relationship के साथ हम कभी-कभी मान लो ऐसे ट्रॉमेटिक सिचुएशन में पहुंच जाते हैं जहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि हमारे साथ तो पास्ट में ये हो गया, अब ये पर्सन आया है, इसे हम कहीं जाने नहीं देंगे। ऐसा नहीं होता है। आप किसी को जैसे ही बांधने की कोशिश करोगे ना, वो पर्सन आपसे भागने की कोशिश करेगा। बट जब कोई आपके लिए आएगा ना, जो सिर्फ आपका होगा, उसे आपको बांधने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद ब खुद आपके साथ ही रहेगा। ऑलराइट, वाओ। तो यस, यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसे हो सकते हैं जो इस साल में अपने you know past के किसी सोल फैमिली के लोग से मिल सकते हैं। सब लव की मैं बातें कर रही हूँ। काफ़ी लोग हो सकता है कि अपने सोल पार्टनर से मिले, इनमें से कोई पुराने दोस्त हो सकते हैं जिनके साथ आपकी अचानक से मीटिंग हो 2023 में। कहीं ना कहीं आप पुरानी यादों को ताज़ा करो। अगर किसी कारण से आप दोनों के बीच में दोस्ती टूट गई थी या फिर कोई रिश्ता ऐसा रह गया था जो किसी दूसरे पर्सन की वजह से you know टूट गया था, तो फिर से रीयूनियन का कार्ड है। यहाँ पर ये कार्ड ये भी बताता है कि काफ़ी लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपको अपनी सोल फैमिली के लोग मिलेंगे। सोल फैमिली में आपका ये डिज़ायर्ड पार्टनर भी हो सकता है जिनके साथ हो सकता है आगे जाकर आपकी शादी हो जाए। ऑलराइट, यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि 2023 में काफ़ी लोगों की शादी भी हो सकती है। वाह, आपके लिए कार्ड आया है एम्प्रेस का। ये कार्ड कहीं ना कहीं बताता है कि अबंडेंस तो है ही, आपको पता ही होगा, आप इतने टाइम से रीडिंग देख रहे हो तो अबंडेंस तो आपके लाइफ में आएगी। इसके अलावा आपके लाइफ में गुड न्यूज़, अगर आप शादीशुदा हैं, आपके लाइफ में स्टेबिलिटी, आपके लाइफ में बैलेंस, आपके फैमिली में एक बैलेंस भी आता हुआ मुझे नज़र आ रहा है इस साल में। तो आपके लिए कार्ड्स काफ़ी अच्छे आए हैं। पाइल नंबर वन मैं कह दूँ, पास्ट की चीज़ों को जितना आप सोचोगे उससे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, आगे बढ़ो। Wow, we have eight of wands. तो यस, कम्युनिकेशन का कार्ड है, तो हो सकता है यहाँ पे जो लोग रीडिंग देख रहे हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर हो सकते हैं, आप इन्फ्लुएंसर हो सकते हैं, हो सकता है आप कंटेंट क्रिएटर हो, आप लॉयर हो सकते हो, आपका काम है लोगों से बात करना, आप मैनेजर हो सकते हो किसी IT firm या फिर जो भी होता है, आप बात करने वाला काम करते हो जहाँ पे आप लोगों को सिखाते हो, समझाते हो, बोलने वाला काम आपका रहता है। और कहीं ना कहीं ये जो आप जिस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करोगे ना, इससे लोग काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होंगे in 2023। So very nice. Devil, wow. तो यस, ये साल कहीं ना कहीं देखिए डेविल के कार्ड को देखकर घबराना नहीं चाहिए। डेविल का कार्ड होता है कि आपकी क्या आपने किया है, आपके कर्म कैसे हैं और कर्म का फल हमें मिलता है। तो अगर आपने कर्म अच्छे किए हैं तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है। तो universe आपसे यही कहना चाहती है कि अगर आपने कर्म अच्छे किए हैं तो यस, आपको जो डिज़ायर्ड पार्टनर मिलने वाला है उनके साथ आपकी जो केमिस्ट्री रहेगी वो काफ़ी अच्छी रहेगी।
काफ़ी ज़्यादा पैशनेट एनर्जी रहेगी और ये आपको कहीं ना कहीं आपके पास्ट में अगर आपके Relationship बहुत ख़राब रहे तो आपको एक ऐसा पार्टनर मिलने वाला है जिसके बारे में आप सिर्फ सोचते हो कि मेरा पार्टनर ऐसा हो, मेरा पार्टनर वैसा हो, तो बिल्कुल वैसा ही पार्टनर आपको मिलने वाला है जैसा आप सोच रहे हो। ऑलराइट, ये कनेक्शन बहुत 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 ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक होगी आपकी एनर्जी इस पर्सन के साथ, अगर आप सिंगल हैं या फिर अगर आप किसी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो। मुझे डेविल का कार्ड ये भी आपके लिए मैसेज दे रहा है कि ये टाइम है कि आपने जो भी अच्छे कर्म किए हैं ना पास्ट में, उसका फल भी आपको इस साल में देखने को मिलेगा। जैसे जैसे ये साल आगे बढ़ता जाएगा ना, महीने के साथ साथ आप अपना फल रिसीव करोगे। अगर आपके लाइफ में अगर जैसे कि मान लीजिए पर्सनल लाइफ या Professional life में अगर कोई थर्ड पार्टी इशू रही है जिस वजह से अगर आपका रिश्ता टूटा है या फिर जिस वजह से आप अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाए हो, या फिर किसी के वजह से आप you know कोई काम आपको करना था वो अधूरा रह गया, या फिर कोई चुपके से you know आपके रिश्ते तोड़ने के पीछे के जो भी इंसान थे, जो पीछे थे, जिनकी एनर्जी पीछे थी, जो समझ में नहीं आ रहा था, जिसका आपको बहुत बड़ा अफसोस था, जिसको आप जानना चाहते थे, ये पर्सन सामने आएंगे, इनकी सच्चाई आपके सामने आएगी और इनका कर्मा भी इनको मिलेगा, ये भी आपको देखने को मिलेगा। मुझे ये कार्ड कहीं ना कहीं थ्री ऑफ पेंटिकल्स ये भी आपके लिए मैसेज दे रहे हैं कि यस, आपके लाइफ में पार्टनरशिप भी आ रही है। तो अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो या आगे करना चाहते हो और किसी ग्रुप के साथ करना चाहते हो, मान लो कुछ फ्रेंड्स मिलकर कुछ प्लान कर रहे हो कि हाँ ये काम आपको करना है, वो काम आपको करना है, तो आपको सपोर्ट भी मिलने वाला है। सेवन ऑफ कप्स, ऑप्शंस काफ़ी रहेंगे आपके लाइफ में। लेट मी टेल यू, बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे आपके लाइफ में, आपको क्या करना है नहीं करना। ये देखो यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड है, तो ऑप्शंस तो रहेंगे आपके लाइफ में, चाहे आपके वर्क लाइफ में हो, यानी कि आप जिस तरीके से काम करते हो उसको लेकर भी ऑप्शंस हो सकते हैं। ये ऑप्शंस हो सकते हैं पर्सन को लेकर, हो सकता है आपके लाइफ में एक से ज़्यादा लोग हो जिनको लेकर आपकी एनर्जी कंफ्यूज में रही हो, कंफ्यूजन में रही हो, तो यस ये ऑप्शंस आपके लाइफ में हो सकते हैं। हो सकता है एक ऐसा टाइम आए जब आपको चूज़ करना पड़े कि कौन है, किसे आपको चूज़ करना है। एक ऐसा पर्सन हो सकता है आए जिसको आप चाहते हो। आप ऐसा भी देख सकते हो कि कोई ऐसा भी पर्सन आ रहा है जिसको आप you know जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था, अनएक्सपेक्टेडली कोई आए, तो यस ये मुझे किसी पर्सन के आने का ही इंडिकेशन लग रहा है। और जो भी आएंगे इनको पहले आपने बिल्कुल भी ज़्यादा भाव नहीं दिया था, इग्नोर किया था, ऐसे ही कोई पर्सन जो है पाइल नंबर वन आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं, वो भी जुलाई के मंथ में। एम्परर, स्टेबिलिटी मिलने वाली है आपको। Let me tell you, stability का कार्ड आया है एम्परर का। जस्ट अ सेकेंड गाइस, या तो आपके लाइफ में स्टेबिलिटी आ रही है, यहाँ पे एम्परर का कार्ड ये बताता है। ये फाइनेंशियली स्टेबिलिटी हो सकता है, पावर पोजीशन हो सकता है, अथॉरिटी हो सकता है, बिजनेस में स्टेबिलिटी हो सकता है, कोई नई कंपनी अगर स्टार्ट किए हो उसका अगर आपको प्रॉफिट देखना है वो भी आपको देखने को मिलेगा। जो भी स्टक सिचुएशन रही है universe आपको कहना चाहती है उससे आप बाहर निकलिए। स्पेशली आपकी लव Relationship को लेकर कह रहा है कि जो चला गया है it's okay, अगर वही आपका डिज़ायर्ड पर्सन है तो वो डेफिनेटली आएंगे, और अगर वो आपके लिए अच्छे नहीं हैं तो आपके लिए नए पर्सन ज़रूर आएंगे, इसको लेकर ज़्यादा सोचे नहीं। अगर वर्क में आपका कहीं ना कहीं लॉस हुआ है लास्ट ईयर या पिछले कुछ सालों में, उसमें भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। ये जो हैंगमैन की पोजीशन है यानी कि स्टकनेस की पोजीशन से आप बाहर निकल रहे हो और उसके बगल में ही एम्परर आए, यानी कि अथॉरिटी का कार्ड आए तो अथॉरिटी आएगी ही। यस, ये जैसे कि मैं आपको किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड देख के बता रही थी कि जो भी आपके लाइफ में पर्सन आने वाले हैं बहुत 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 ज़्यादा इंटेलेक्चुअल होंगे, बहुत ही ज़्यादा you know, uh, मैं इंट्रोवर्ट तो नहीं कहूँगी बट ये ज़रूर कहूँगी कि बहुत ज़्यादा मैच्योर इंसान, किस समय में कौन सी बात कहनी है, किस समय में कैसे रिएक्ट करना है, अच्छा कौन सा है, बुरा कौन सा है, इनकी इंटेलिजेंस आपको देखने को मिलेगी। आपको एज अ सपोर्ट ये पर्सन करने आ रहे हैं, आपकी लाइफ को आगे भी बढ़ाने आ रहे हैं और आपकी लाइफ में भी स्टेबिलिटी आ रहा है। मुझे यहाँ पर ये भी लग रहा है कि आपके लाइफ में जो भी चीज़ों का चैलेंजेस रहा है, अगर फैमिली में बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट चलती है, फैमिली में कहीं ना कहीं ऐसे सिचुएशन रहे हैं जहाँ पे आपको हर मोमेंट में अपने आप को प्रूव करना पड़ा है कि मैं गलत नहीं हूँ या फिर मैंने ऐसा नहीं किया है, मैंने ऐसा वो नहीं किया है, तो आपको ये डेफिनेटली देखने को मिलेगा कि इस चैलेंजेस से आप कैसे बाहर आ रहे हो और कैसे आपकी जो विशेज़ है वो धीरे धीरे पूरी हो रही है, ऑब्स्टिकल्स से आप बाहर आ रहे हो और ये बहुत जल्दी होगा। नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आएगा। ये साल शुरू होते ही आप जनवरी के बाद से ये सारे चेंजेस अपने ज़िंदगी में देख पाओगे जो भी आपको पहले नज़र नहीं आ रहा था। ऑलराइट, चलिए थोड़े से और हम कार्ड्स देख लेते हैं आपके लिए। Pile number one, energy oracle से आपके लिए इस पूरे साल के लिए कौन से कार्ड्स आते हैं। Pile number one, anxiety. तो आपको एनजाइटी से बचना है, जो भी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती है, क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ये बताता है कि आपको बहुत ज़्यादा सोचने की you know आदत है कि अरे मेरे साथ पहले गलत हुआ था फिर से गलत हो गया। तो universe आपसे ये कहना चाह रही है कि इससे आगे बढ़ो, सोचने से कुछ नहीं होगा। अगर आपने सही कर्म किए हैं उसका फल आपको डेफिनेटली मिलेगा, सोचने से कोई फ़ायदा है नहीं है। थर्ड चाक्रा, यस, universe आपसे ये भी कहना चाहती है कि अपने ऊपर ध्यान दो, अपने ग्रोथ के ऊपर ध्यान दो, आपके अंदर क्या क्रिएटिविटी है, आप कैसे चीज़ों को लेकर आगे बढ़ सकते हो, अपने हुनर को तराशो।
अगर आप अपनी अच्छाइयों को देखोगे ना तो बुराइयों को सोचने के लिए टाइम नहीं मिलेगा। यस, मैंने बोला था कि काफ़ी लोग यहाँ पर ऐसे हो सकते हैं जिनको फिनेंशियल इश्यूज रहे हैं, बहुत लॉसेस हुए हैं बिजनेस में। बिजनेस में आपने देखे हैं कि सक्सेस नहीं हुआ है, काम अच्छे से नहीं हुआ है, काम पूरा नहीं हुआ है, तो universe आपसे ये कहना चाहती है कि आप इससे आगे बढ़िए, ऑलराइट। और कहीं ना कहीं आपको जो है फिनेंशियली भी अबंडेंस इस साल मिलने वाला है। ये देखो लवर्स के साथ आपके लिए है man holding a heart, yes. तो वो जो डिज़ायर पार्टनर है जिसको कहीं ना कहीं आप ढूंढ रहे हो, मन ही मन तलाश कर रहे हो, फेल्ड Relationship अगर आपका रहा है, अगर आपकी शादी टूटी है, आप सेपरेशन में हो, दुख दर्द पीड़ा जो भी चीज़ें आपके लाइफ में रही है जिसको लेकर आपने बहुत ही, अ, you know struggle किया है, तो अब वो डिज़ायर्ड पार्टनर आपको मिलने वाला है इसी साल। ऑलराइट, एनर्जी बहुत ज़्यादा मैच्योर है। ये देखो विक्ट्री का कार्ड आया है आपके लिए। तो universe भी आपसे ये कहना चाहती है कि सब्र किया है आपने तो फल भी तो आप ही को मिलेगा ना। ऑलराइट, चलिए देखते हैं आपके लिए इस साल के लिए 2023 के लिए कौन सा एफर्मेशन है। मैं दो एफर्मेशन के कार्ड्स निकालूंगी। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप अगर आपने जर्नल बनाया है इसको आप जर्नल में लिख सकते हैं। ऑलराइट, चेंज, ये देखो आपके लाइफ में चेंज आ रहा है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बदलाव हमारी प्रकृति का नियम है, अगर बदलाव नहीं होगा तो चीज़ें कैसे you know आगे बढ़ेंगी। तो आपको चेंज को एक्सेप्ट करना सीखना पड़ेगा कि हाँ बदलाव होते हैं, बदलाव आते हैं और बदलाव के साथ चलना ही प्रकृति का नियम है। ऑलराइट, हाँ, perseverance, I know that I can do whatever I set in my mind. बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं। हाँ जी, इसका मतलब ये है कि अगर आप इस चीज़ को इस साल का, ये आपका मंत्रा है, ये दोनों आपके इस साल का मंत्रा है जो कहता है कि अगर आप ऐसा सोचते हो कि आप जो चाहो वो कर सकते हो, आप उसको डेफिनेटली कर पाओगे, आपको कोई रोक नहीं सकता। तो अगर आप अपने थॉट्स को क्लियर रखोगे तो चीज़ें आराम से मैनिफेस्ट होंगी, आपका काम आराम से आगे बढ़ेगा। मुझे कोई ऐसा ऑब्स्टिकल आपके लिए दिख नहीं रहा। चलिए अब हम universe की तरफ से एक दो एंजल मैसेज देख लेते हैं। All right, pile number one, let's see. Okay, power and intention. मैंने आपको एम्परर का कार्ड देख के बोला था कि आपके लाइफ में पावर आ रही है, तो यस देखिए अगर आपके लाइफ में ये पावर आती है और अगर आपको कोई पोजीशन या अथॉरिटी मिलती है, मुझे एक और मैसेज आपके लिए ये भी मिल रहा है इस कार्ड को देखकर कि ईगो में मत आना आप, ऑलराइट, कि ये देखा ये मैंने कर लिया, ये देखा ये मैंने ऐसे कर लिया, इस सिचुएशन पे आप मत आना, क्योंकि अगर आप ऐसे सिचुएशन में आते हो तो थोड़ा आपको दिक्कत हो सकती है। ऑलराइट, अगला कार्ड आपके लिए जो आया है, आया है ईज एंड ग्रेस, यानी कि जो भी बदलाव आते हैं उसको आराम से एक्सेप्ट करें और आराम से उसको लेकर आगे बढ़ें। Alright, so pile number one, ये थी आपकी एक ब्यूटीफुल सी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.
Hi pile two, welcome to your reading. तो अगर आपने सेलेक्ट किया है ये मैनिफेस्टेशन का कार्ड, सो लेट्स सी ये जो नया साल है 2023 आपके लिए क्या मैसेज लेकर आ रहा है, कहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, क्या Blessings है आपके लिए, universe आपको क्या कहना चाहती है, कोई विश है, डिज़ायर है वो आपकी पूरी होगी, होगी तो कब होगी, कैसी होगी, क्या गाइडेंस है, हम सारी चीज़ों को देखेंगे। ऑल राइट, तो सबसे पहले हम कार्ड देखेंगे बिना देर के मेजर आर्काना का एक कार्ड, फिर हम देखेंगे बॉटम ऑफ द डेक और मैं आपको बताती चली जाऊंगी क्योंकि अगर मैं पूरे कार्ड को स्प्रेड करूंगी फिर एक्सप्लेन करूंगी तो बहुत टाइम चला जाएगा। इससे अच्छा जैसे जैसे कार्ड्स आएंगे मैं आपको बताऊंगी कि क्या आने वाला है आपकी लाइफ में। All right, pile number two. All right, world transformation, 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 बदलाव हो सकता है आपके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ऐसे साइकिल रहे हैं टिल 2022। यस, हायरोफेंट। तो यस, आपके लिए जो आगे के आ, मतलब जो साल चले गए हैं, पुराने साल ऐसे हो सकते हैं कि बहुत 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 सारे आपने ऑब्स्टिकल्स देखे हैं, ऐसे ऐसे चैलेंजेस को फेस किया है जो नॉर्मली इंसान सोच भी नहीं सकता। चाहे आपका पर्सनल लाइफ हो या Professional life हो, सिर्फ और सिर्फ आपने स्ट्रगल ही किया है। आपके चाहे मुझे ज़्यादातर एनर्जी आपके पर्सनल लाइफ को लेकर लग रही है। ऐसा लग रहा है कि हमेशा आपको अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए बहुत मशक्क़त करनी पड़ी है, बहुत ज़्यादा अपना you know energy ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ों पर लगानी पड़ी है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हर टाइम आपको प्रूफ ही करना पड़ा है और आपको कहीं ना कहीं वो आंसर्स नहीं मिलते थे। आपको लगता था कि ये कब तक चलेगा, ये कब तक ऐसा होगा, मैं कब तक ऐसा ही फेस करूँगी, मैं कब तक यहाँ पे रहूँगी या फिर कब तक यहाँ पर रहूँगा, ऐसा कब तक चलेगा। तो यस, ये कहीं ना कहीं आपकी गुड लक का कार्ड है, मैं तो ये ज़रूर कहूँगी। तो जो भी आपके टफ साइकिल रहे हैं जो हमेशा से रिपीट होते हैं, और ये रिपीटेशन का साइकिल मुझे पर्सनल लाइफ को लेकर ज़्यादा इसलिए लगा क्योंकि यहाँ पे हेरोफेंट का कार्ड आया और हेरोफेंट का कार्ड कहीं ना कहीं ये भी बताता है कि हो सकता है आपके मैरिज को लेकर आपको इशू है, हो सकता है सेपरेशन में हो, डिवोर्स प्रोसेस चल रहा है या फिर डिवोर्स हो चुका है, सिंगल पेरेंट हो, अकेले स्ट्रगल कर रहे हो और कहीं ना कहीं आपका जो रिश्ता रहा है आपके इन लॉज के साथ वो भी काफ़ी ज़्यादा टफ रहा है। क्योंकि टफ इसलिए रहा है क्योंकि आपको हमेशा अपने आप को प्रूव करना पड़ा, आपको हमेशा ऐसा लगा है कि मेरी ऐसी लाइफ नहीं थी, मैंने ऐसा टाइम नहीं देखा अपनी ज़िंदगी में। आपने बहुत वर्ड्स टाइम देखा है पाइल नंबर टू, ये कार्ड्स मुझे ये बता रहे हैं। बहुत टफ जर्नी रही है आपकी, स्पेशली आपके पर्सनल लाइफ को लेकर। रिपीटेशन ऑफ साइकिल, अगर आप मैरिड नहीं भी हो तो आपके लाइफ में जो भी रिश्ते आए हैं आपने हंड्रेड परसेंट दिया है बट उसका आउटकम आपको कुछ भी नहीं मिला है। हमेशा घूम फिर कर आप सेम पॉइंट पे पहुंच जाते हो। टफ रही है आपकी एनर्जी, ये मैं देख पा रही हूँ, काफ़ी टफ रहा है आपके लिए 2022 तक का सफ़र। और आप कैसे यहाँ तक आए हो, भगवान की मर्ज़ी के बिना तो कुछ भी नहीं होता।
भगवान आपकी हर विश पूरी करे। पाइल नंबर टू, बहुत टफ रही है आपकी जर्नी, बट मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी, मैं आपको सल्यूट करना चाहूँगी कि यस, यहाँ तक आप पहुँचे हो, अब आगे की जर्नी आपकी बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि हेरोफेंट का कार्ड आया है तो हो सकता है आप में से कई लोग को इस साल में कोई ऐसा गुरु, गाइडेंस, कोई ऐसा लाइफ कोच मिल जाए जो आपकी ज़िंदगी ही बदल दे। या फिर ऐसा हो सकता है कि अगर आपने फेल्ड मैरिज देखें तो इस साल तक ही आपको कोई ऐसा डिज़ायर्ड पार्टनर मिल जाए जो बिल्कुल वैसा ही हो जैसा आपने सोचा था। हाँ जी, तो हाँ, मुझे पता है आपको ट्रस्ट इश्यूज़ भी है। काफ़ी लोग यहाँ पर हैं जो सोच रहे हैं कि आपको ट्रस्ट इश्यूज़ हैं क्योंकि हमेशा आपने गलत ही देखा है। तो चिंता मत कीजिए, क्योंकि universe का जो पैटर्न होता है वो बहुत अलग होता है और universe जब अपने तरीके से चलती है तो फिर उसके आगे किसी की नहीं चलती। यस, ऑफ कोर्स मैं बोल ही रही थी आपने टफ टाइम देखा है, तो यस, ये कार्ड कहीं ना कहीं सबसे पहला कार्ड ही आया है, three of pentacles. Third party issues हमेशा आपके ज़िंदगी में रहे हैं, हमेशा आप जो भी काम करने जाते हो उसमें ऑब्स्टिकल। अगर आप सिंगल हो और थर्ड पार्टी इशू रहे तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आप जो भी करना चाहते हो उसमें हो सकता है आपके फैमिली के तरफ से या फैमिली मेम्बर में कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो हमेशा आपके लाइफ में ऑब्स्टिकल बने हैं। अगर आपको ए की तरफ जाना है तो वो कहते हैं बी की तरफ जाओ, अगर आप बी सेलेक्ट करते हो तो कहते हैं सी की तरफ जाओ। रुकावटें बहुत आई हैं आपके लाइफ में, इस रुकावट से सबसे पहले तो आप बाहर निकल रहे हो। अगर मैरिज लेकर आपको इशू रहा है और थर्ड पार्टी रही है तो आप इसकी क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। कोई पर्सन अगर आपके लाइफ में थर्ड पार्टी बनकर आपको ट्रबल दिया है और काफ़ी लंबे समय तक दिया है कुछ लोगों के लिए, तो मुझे लग रहा है कि ये लास्ट फाइव टू सेवन इयर्स की एनर्जी है जिसमें आपका साइकिल रिपीट और रिपीट होता चला गया। तो मैं आपको ये डेफिनेटली बोलना चाहूँगी, इस एनर्जी से तो आप बाहर आ ही रहे हो। जो थर्ड पार्टी है उसका भी एंडिंग आप देखोगे। ऑल राइट, बहुत टफ है ये। ओके, थर्ड पार्टी इशू की एंडिंग हो रही है आपकी, क्योंकि वर्ल्ड का कार्ड कहीं ना कहीं ये भी बता रहा है जिस कॉम्बिनेशन में आए कि टफ चीज़ों का एंड हो रहा है अब 2023 में। रीस्टार्ट कर रहे हो आप अपनी लाइफ को। यस, देखो आपके कार्ड्स कैसे आ रहे हैं। फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है। यस, हार्ट ब्रोकन एनर्जी। मैंने बोला ना आपके कार्ड को देखकर, मैंने वर्ल्ड का देखा तभी ऐसा लग रहा था बिल्कुल सर भारी सा हो गया। तो यस, टफ साइकिल देखे हैं, टफ जर्नी देखी है जो शायद सामने वाले के लिए सामने वाला सोच भी नहीं सकता कि आपने क्या अप्स एंड डाउन्स देखे। यस, तो ये कहीं ना कहीं जो आपने अपने आप को एक you know एक जगह अपने आप को कैद कर लिया है ना कि बस यही है, अब इससे आगे मैं नहीं जा सकता, इससे आगे मैं नहीं बढ़ सकता, यही है, शायद मेरी किस्मत में यही है। अब आपके जागने की बारी है, अब आपके राइज करने की बारी है। ट्रस्ट मी पाइल नंबर टू, ये टफ टाइम आपका कैसे निकलेगा आपको पता ही नहीं चलेगा। आप खुद देखोगे आपके लाइफ में चेंजेस। सो शैटर मत होइए, क्योंकि काफ़ी देख लिया है आपने और आपके लिए कोई ऐसा डेफिनेटली आ रहा है जो आपको आगे बढ़ा सके। ये देखो, मैंने बोला ना टफ टाइम की एंडिंग हो रही है। आ गया ना फूल का कार्ड आपके लिए। Yes, you are starting it new. आप फ्रेश स्टार्ट करने वाले हो 2023 में। फरवरी तक आपकी एनर्जी आपको थोड़ा डिस्टर्ब कर सकती है क्योंकि आपका ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहा है। रीस्टार्ट करने वाले हो अपनी लाइफ को। कुछ लोग तो हो सकता है जिस शहर में रहते हो उस शहर को छोड़ के दूसरे शहर में जाए। अगर कुछ लोग शहर नहीं छोड़ सकते या शहर छोड़ना नहीं चाहते तो वहीं पे आपको एक नई शुरुआत मिलेगी। कोई ना कोई आपको ऐसा ज़रूर मिलेगा, कोई गाइडेंस की तरह गुरु हो सकता है, कोई हीलर हो सकता है, कोई स्पिरिचुअल हीलर हो सकता है, कुछ भी, कोई मेंटोर हो सकता है जो आपको मिले, जिससे आप हेल्प लो और आप अपनी जर्नी को स्टार्ट कर सको और फिर आप रुकोगे नहीं। मैं बता रही हूँ आपको। यस, काफ़ी लोग के नज़र में आप रहते हो, काफ़ी लोगों का ध्यान आपके ऊपर रहता है, आप कैसे चल रहे हो, कैसे बैठ रहे हो, कैसे खा रहे हो। आपको डिस्टर्बेंस बहुत किया गया है। लोगों की निगाह हमेशा आपके ऊपर रहती है। आपके पीठ के पीछे तो बहुत लोग बात करते ही हैं, सामने भी बात करते हैं। ये एनर्जी आपकी एंड हो रही है क्योंकि बहुत लंबा साइकिल है। मैंने बोला भी आपको कि 5 से 7 साल की एनर्जी है ना, ये टफ एनर्जी आपकी एंड होने वाली है। यस। हम्म। जो लोग यहाँ पे रीडिंग देख रहे हैं इसमें से हो सकता है आपकी कोई ना कोई राशि पाइसीज हो सकती है, यहाँ पे कैप्रिकॉन की एनर्जी है, स्कॉर्पियो की एनर्जी है, जेमिनाई है यहाँ पर, हम्म, टॉरस, टॉरस की भी एनर्जी है यहाँ पर। ये देखो, खुशियाँ तो आ ही रही हैं आपके लिए। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, विश फुलफिलमेंट का कार्ड है। तो आपकी जो भी विश है, जो भी डिज़ायर है, चाहे पर्सनल लाइफ को लेकर हो, Professional life को लेकर हो, वो सारे रास्ते आपके लिए खुलने वाले हैं। और कहीं ना कहीं इस अबंडेंस को आप खुद ही हासिल करोगे। ये जो ट्रेजर की चाबी है ना, ये भी आप खुद ही आपको मिलेगा, कोई आपके पास देने नहीं आएगा कि ये लो चाबी, इसको आप खुद ही तराशोगे क्योंकि आप अपनी लाइफ को फिर से बनाने वाले हो। कहते हैं ना कि हम अपनी ज़िंदगी को रीस्टार्ट करें, तो हाँ जी, आप अपनी लाइफ को रीस्टार्ट करने वाले हो 2023 में। अभी आपको लग रहा होगा जब आप ये रीडिंग देख रहे हो कैसे होगा, कब होगा, थोड़ा सा वक्त दो, आपको खुद ही समझ में आएगा कैसे होगा। इसकी चाबी भी आपके पास है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान अपने ऊपर देना है। ये देखो, मैं कह रही थी आपको राइट कि ट्रांसफॉर्मेशन का टाइम है। मैंने थ्री ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को देखकर बोला था कि यस, चेंजेस है, ट्रांसफॉर्मेशन है, थर्ड पार्टी एंड होने वाली है, जो भी आपने कष्ट सहे हैं उसका अंत होने वाला है। ये देखो, आपके लिए आया है डेथ का कार्ड। यस, <laughs> एंडिंग हो रही है आपके टफ साइकिल की। ये तो मैंने वर्ल्ड का कार्ड देखकर ही बोला था। आपकी टफ साइकिल की एंडिंग हो रही है, न्यू साइकिल बिगिन हो रहा है और ये साइकिल आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा हसीन शुरुआत लेकर आ रहा है। देख रहे हो सारे टेन टेन के कार्ड्स आ रहे थे, बट मैं उन्हें लूँगी नहीं क्योंकि ढेर सारे कार्ड्स थे। अगर आना होगा तो वो फिर से आ जाएंगे। ऑल राइट, लेट्स सी।
बहुत अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है आपका। यस, आप अपना सेल्फ वर्थ समझोगे, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। आपने ना कभी अपने आप को वैल्यू नहीं किया, आपने हमेशा अपने आप को इग्नोर किया। आपको हमेशा लगा कि दूसरों की खुशी में मेरी खुशी है, दूसरे का काम मैं कर दूंगी, सामने वाला खुश हो जाएगा, मैं खुश हो जाऊंगी, सामने वाले को मना लूँगी, मैं खुश हो जाऊंगी, सामने वाला अगर, अ, अ, you know, सामने वाला अगर ये मांग रहा है, अगर मैं उसे ये दे दूंगा या ये दे दूंगी, मुझे खुशी मिल जाएगी। नहीं, आपने अपने तरफ तो ध्यान दिया ही नहीं है, इसलिए इतना पेन देखा है आपने। मैं ये नहीं कह रही कि हाँ अगर सामने वाला कुछ आपको कह रहा है या सामने वाला अगर आपको कुछ एम्फेसाइज करने की कोशिश कर रहा है या फिर अगर आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है, आप आवाज़ नहीं उठाइए। नहीं, मैं ये नहीं कह रही, बिल्कुल आवाज़ उठाइए, बिल्कुल कहिए, बट आपने अपना आवाज़ नहीं उठाया था, इसलिए ये जो दर्द, ये पेन जो भी आपने सहा है ना, ये आपकी ज़िंदगी में इसीलिए रहा है क्योंकि आपने लोगों को मौके बहुत ज़्यादा दिए हैं, बहुत ज़्यादा। हमेशा कभी आपके अपने हैं, कभी आपके दोस्त हैं, कभी आपका फैमिली है, आपने हमेशा सबको मौका दिया है और जो मौका आपको खुद को देना चाहिए वो आपने अब तक नहीं दिया है। तो अब universe अपने तरीके से आपको इस ग्रेट एनर्जी में लाने वाली है, जो कि है फूल का कार्ड। और आप खुद देखोगे इस साल के एंड होते होते, स्पेशली मुझे लग रहा है अगस्त के बाद वो जो चेंज जो आप you know, अ, सोच भी नहीं सक पा रहे थे, अभी भी जब आप रीडिंग देख रहे हो, जब आप सोच भी नहीं पा रहे हो कि क्या ही बदलाव हो सकता है, आप खुद देखोगे। ये देखो आपके लिए कार्ड आया है जस्टिस का, वो भी फूल के नीचे। ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बता रहा है कि यस आपको जस्टिस तो मिलेगा, बाय गॉड मिलेगा, <laughs> बिल्कुल मिलेगा। मतलब आपकी हर मन्नत पूरी हो रही है। universe कहीं ना कहीं आपके दर्द, तकलीफ जितना भी आपने सहा है, शायद ये अनएक्सप्लेनेबल है, शायद ये किसी को समझाना भी बहुत मुश्किल है कि आपने क्या सहा है, उससे आप निकल रहे हो। आपको आपका कर्म का फल मिलेगा जो कि बहुत अच्छा है, और जिसने आपके साथ गलत किया है उसके साथ तो क्या होगा वो तो भगवान ही जाने। ऑल राइट, ये देखो pile number two, wheel of fortune. आप देख रहे हो नीचे के कार्ड्स आपके, ऊपर के तो देख ही लो, नीचे भी देख लो। आपका टाइम चेंज हो रहा है फ्रेंड्स, आपका टाइम चेंज हो रहा है और ये टाइम ऐसे चेंज होगा कि आपको लगेगा कि ये क्या हो गया, ऐसा भी होता है क्या, मिरेकल्स ऐसे ही होते हैं। तो यस, आपके लाइफ में मिरेकल आ ही रहा है, universe ही ला रही है। ये साल आपके लिए बहुत टाइम चेंजिंग साल है, ये बहुत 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 सारे बदलाव को लेकर ये साल आपके लिए आ रहा है और ये साल कहीं ना कहीं आपको आगे बढ़ा रहा है, आप आगे बढ़ रहे हो। जो पीछे की एनर्जी है, जो टफ एनर्जी है, उसको भूल जाओ, आगे बढ़ो, आपके लिए वही है। ओह, फिर से आपके लिए नाइन का कार्ड आया है, nine of wands, nine of cups के नीचे। यस, ये जो बैरिकेड है ना, ये देखो ये कार्ड को, ये जो बैरिकेड है ना, ये जो लड़की अटकी हुई है, इसको, इससे आप बाहर निकल रहे हो।
ये जहाँ जहाँ आपने ये रोशनी को ढूंढा है और ये रोशनी आपको नहीं मिली है ना, उसके ऊपर का कार्ड देखो, नाइन ऑफ कप्स है, उससे आप बाहर निकलने वाले हो। आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छे से काम करने वाली है। आपकी इंट्यूशन कहीं ना कहीं आपको उस लाइट तक ले जाने वाली है जो अब तक आपको दिख नहीं रहा है। ईयर चेंजिंग है ये, ये जो ईयर है ना, ये बहुत पावरफुल है। आपकी लाइफ में बहुत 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 सारी अबंडेंस को लेकर आ रहा है। Don't worry about it. Wheel of fortune आया है। ये देखो, इंट्यूशन की बात करी थी, हाई प्रीस्टेस का कार्ड है। यस, आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करेगी, आपकी इंट्यूशन आपको वहाँ तक ले जाएगी जो आप सोच भी नहीं सकते। मेजर ट्रांसफॉर्मेशन है आपके लिए। ओ गॉड, ये देखो फिर से फूल और हाई प्रीस्टेस की एनर्जी आई है। ओके, तो ये दोनों तो प्रोमिनेंट एनर्जी है आपकी। इसे मैं ले ही लेती हूँ क्योंकि ये फ्लिप होकर गिरा है आपके लिए। Okay, fool and high priestess. तो यस, देख रहे हो, कंफर्मेशन है आपके लिए कि चेंज एंड आपका सिक्स सेंस बहुत ज़बरदस्त काम करेगा, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त काम करेगा। नई शुरुआत कर रहे हो आप इस साल से, फिर आप पीछे मुड़ के खुद ही नहीं देखोगे, पर मुझे बताना ज़रूर। ऑल राइट, ये देखो फिर से नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। यस, आपकी इंटेलिजेंस आपको गाइड करेगी, आपको एक मेंटोर भी मिलने वाले हैं, गुरु के रूप में आपको कोई मिलने वाले हैं जो आपको वो लाइट दिखाएंगे जो फ़िलहाल आपको नहीं दिख रहा, जहाँ पे आपको अभी अंधेरा दिख रहा है। कहते हैं ना कि हर रात के बाद एक सवेरा है, वो सवेरा आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। आपके लिए कार्ड्स रिपीट हो रहे हैं, ये देखो। हो सकता है आपके लाइफ में ये जो गुरु हो या फिर ये जो पर्सन हो या फिर अगर कोई ये आ, अगर आप सिंगल हैं और अपने मैरिज को लेकर ऐसे इशू आपके रहे हैं तो यस आपको इस साल के में, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्च्यून के नीचे आया तो यस आपको आपका डिवाइन काउंटर पार्ट मिल सकता है। सोलमेट के एनर्जी है यहाँ पर, सोलमेट ट्विन फ्लेम हो सकता है आपको इस साल में मिले और यही पर्सन हो सकता है एज अ हीलर आपको मिले या फिर एज अ स्पिरिचुअल गाइड आपको मिले और आपकी जर्नी को आगे बढ़ाएं। जैसा अगर आपके Relationship में ऐसी तकलीफ़ें हुई हैं, अगर आपके Relationship बहुत ज़्यादा ख़राब रहे, अगर Relationship में आपको धोखा मिला है, अब universe आपको ला के देने वाली है जिसको आप एक्चुअल में डिज़र्व करते हो, क्योंकि जो भी लेसन सीखना था वो तो आपने सीख ही लिया है। ऑलराइट, अब आपको मिलेगा gift. Yes, three of pentacles. देखो थ्री ऑफ पेंटिकल्स से स्टार्ट हुआ था, थ्री ऑफ पेंटिकल्स से यहाँ पे टैरो एंड हो रहा है। यस, इसका मतलब थर्ड पार्टी, मैंने आपको पहले भी बोला था, थर्ड पार्टी की एंडिंग हो रही है। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस, और कहीं ना कहीं आप इस टफ साइकिल से बाहर आ रहे हो। ये कार्ड प्रूव करता है कि हाँ, जहाँ से शुरुआत हुई थी उसका अंत भी आपको इसी साल देखने को मिलेगा, मार्च के बाद से।
ऑल राइट, ये देखो बॉटम से आया है king of cups, desired partner आपको मिलेगा, जो भी you know जिसको भी आप डिज़र्व करते हो, जो आपके लिए सही है। आपने तो अपने लेसन्स ले लिए, आपने अपना कर्मा भोग लिया, अब जिनको भोगना है वो भोगेंगे। आप एंजॉय करो, आपके लिए बहुत अच्छा साल है, बहुत अच्छा। याद करना मुझे आप। ये देखो आपके लिए दो कार्ड खुद ही फ्लिप हुए हैं। ये देखो sun and angel of strength. Yes, तो सन का कार्ड आ गया है, एंजल ऑफ स्ट्रेंथ का कार्ड आ गया। आपको पता है कि ये दोनों कार्ड्स क्या कहते हैं कि आने ही है चेंजेस। अब मैं आपको क्या ही प्रूफ करूँ। ऑल राइट, स्ट्रेंथ आपका पूरे साल बना रहेगा, क्योंकि जब आप चेंजेस देखोगे ना तब आपको खुद लगेगा कि हाँ मैंने बोला था, मुझे याद ज़रूर करना, मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना। ऑल राइट, आपके लिए जो एक और कार्ड आया है वो आया है वाह healer of the ages, ये तुम्हारे चैनल का नाम है। <laughs> तो यस, आपको कोई गाइड ऐसा मिलने वाला है, मेंटोर, जो हो सकता है कि एक हीलर हो, स्पिरिचुअल हीलर हो, और वो आपकी जर्नी में आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे और कहीं ना कहीं आप जो चीज़ भी लैक कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में उसको पाने में आपको हेल्प करेंगे। चलिए पाइल नंबर टू देख लेते हैं आपके लिए ये 2023 के लिए दो खास एफर्मेशन क्या रहेंगे। All right, let's see. Okay, दो कार्ड, वाओ सक्सेस। पहला कार्ड है आपके लिए डिनायल, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पे लिखा है I acknowledge my fear but I replace it with the insight of awareness. तो अगर आपको किसी चीज़ से डर लगता है, ऑलराइट, अगर आपको पता है कि ये काम करने से मुझे डर लगता है या फिर ये काम मैं नहीं कर सकता, तो उसे आप अवेयरनेस के रूप में, यानी कि उससे कैसे निकलना है, उससे कैसे आगे बढ़ना है, उस चीज़ पर अगर आप फोकस करेंगे ना तो आपका ये डर है ना ये अपने आप ही निकल जाएगा। और ये देखो हो गया ना रीडिंग, universe ने ही आपको बता दिया कि आपकी लाइफ में सक्सेस आ ही रही है। इन द एंड आपके लिए अफर्मेशन का भी कार्ड ही आया है। ओके, तो यह सक्सेस भी आ रहा है आपके लिए pile number two, so congratulations. चलिए अब हम एंजल की तरफ से पाइल नंबर टू आपके लिए मैसेज देख लेते हैं। आपने मैनिफेस्टेशन का भी कार्ड चूज़ किया था तो बिल्कुल आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी हो रही है। लेट्स सी क्या आता है पाइल नंबर टू के लिए। Oh, inner child healing, yes, traumas रहे हैं आपके और लंबे समय का ट्रॉमा है। मैंने बोला भी आपको कि काफ़ी लोग यहाँ पे ऐसा हो सकते हैं जिन्हें हर तरीके का दर्द देखा है। मैंने बोला एक्सप्लेनेबल नहीं है, इसकी हीलिंग हो रही है। आप में से कई लोग अगर यहाँ पर ऐसे हैं जिनका पास्ट ट्रॉमा बहुत ही टफ रहा है, आप किसी से अपना पर्सनल रीडिंग करवाएं।
आपके लिए अच्छा रहेगा। किस बात में जाना चाहिए, कैसे शुरुआत करनी चाहिए, कैसे आगे बढ़ना है, आप ये करवाना आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके लिए फाइनल कार्ड जो है एंजल का वो है ट्रस्ट the universe. Universe को ट्रस्ट कीजिए, universe पर भरोसा रखिए। universe जो भी करती है आपके अच्छे के लिए करती है। और सारे के सारे कार्ड्स ही ये बता रहे हैं कि आपके ग्रो होने का टाइम आ रहा है। ये 2023 आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मिरेकुलस रहेगा। Trust my words. All right, तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी एक रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye. Hi pile number three, welcome to your reading. तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये सरेंडर का कार्ड, तो चलिए देखते हैं कि आपके लिए 2023 कैसा रहने वाला है, क्या बदलाव हो सकते हैं, क्या universe आपको मैसेज देना चाहती है, क्या चेंजेस लेकर आ रहा है 2023 ओवरऑल आपके लिए। और क्योंकि ये रीडिंग जो है पूरी की पूरी रीडिंग आपके इंट्यूशन के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि कार्ड भी जो आपने सेलेक्ट किया है अपने इंट्यूशन के बेस्ड पे किया है। सो लेट्स सी कि आपकी ओवरऑल एनर्जी कैसी रहेगी, क्या मैसेज है। तो सबसे पहले हम कार्ड देखेंगे मेजर आर्काना से और देखने की कोशिश करेंगे कि कौन से बदलाव हो रहे हैं आपकी ज़िंदगी में। ऑलराइट, मैं कार्ड निकालती हूँ। हो, जजमेंट। आपने सरेंडर का कार्ड चूज़ किया है, आपके लिए जजमेंट का कार्ड आया है। तो बस मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि आपकी सारी मुरादें पूरी होंगी, क्योंकि आपने universe के ऊपर छोड़ा है। आपने अगर universe के ऊपर ट्रस्ट किया है ना, तो अगर आप गलत नहीं हैं, अगर आपने किसी के साथ गलत नहीं किया है, अगर आपकी सोच ऐसी है ना कि मैं क्यों किसी का दिल दुखाऊं या फिर मैं क्यों किसी के साथ गलत करूं, अगर मेरे साथ किसी ने गलत किया है मैं उसे universe को कहूँगा, मैं universe को उस एनर्जी को सरेंडर करूँगा, बाकी भगवान जानते हैं, भगवान देख लेंगे। तो अगर आपने इतनी बड़ी, क्योंकि सरेंडर की एनर्जी ना लोग समझ नहीं पाते, सरेंडर करना बहुत मुश्किल है, मैं सच में आपको बता रही हूँ, क्योंकि सरेंडर का मतलब ये होता है कि आपके जितने दर्द हैं, जितने दुख हैं, जो भी आपने सहे हैं ना, उसको कहीं ना कहीं आपको लेट गो करना है। आपको प्रेजेंट सिचुएशन में, यानी कि अभी अगर आपको दर्द हो रहा है ना, आप उस दर्द को भूल जाओ और अपने आप को ये बोलो कि जो भी होगा अच्छा होगा। तो सरेंडर जो करते हैं, जिन्हें करना आता है, वही जानते हैं कि सरेंडर की एनर्जी कैसी होती है, सरेंडर की एनर्जी हमें क्या-क्या सिखाती है। और आपको ये भी बताने की कोशिश की जा रही है पाइल नंबर थ्री कि ये जो आपने सरेंडर किया है, और ये काफ़ी लंबी एनर्जी है, आपने बहुत लंबा इंतज़ार किया है, ये सरेंडर की एनर्जी काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि डिसीट हुआ है आपके पीठ पीछे, आपके लिए धोखा हुआ है, आपको लोगों ने चीटिंग किया है, काफ़ी अपने लोगों की आपकी एनर्जी यहाँ पर मुझे मिल रही है। तो यस, आपके अपने लोग हो सकते हैं जिन्होंने आपको नहीं समझा, आपको time to time you know बदनामी सहनी पड़ी, आपको पेन सहना पड़ा, आपको लोगों ने मिसअंडरस्टूड किया, पर आपने कभी एक्शन लिया नहीं क्योंकि आपने ये चीज़ ना universe के ऊपर छोड़ दी है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी लग रहा है ना कि आ, आपने Relationship में भी जितना एफर्ट डाला है उसका शायद आपको फिफ्टी परसेंट भी ना मिला हो, तो आपने हर चीज़ को ना सरेंडर कर दिया है, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो, आपकी Professional life हो, और आपने universe को यही बोलकर सरेंडर किया है ना कि अब सब आपके हाथ में है, आपको पता है मैं कैसा हूँ, मैं कैसी हूँ और मेरे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, अब आप जो भी दोगे वही मेरा। ऑलराइट, तो आपने इतने स्ट्रॉन्ग will power के साथ ये जो सरेंडर आपने चूज़ किया है ना, ये उसका आउटकम है कि यस अब जजमेंट होगा। 2023 जो पूरा साल है आपके लिए जजमेंट लेकर आ रहा है और कहीं ना कहीं ये आपके लिए जो बॉटम में आया है चैरियट का कार्ड, ये भी बता रहा है कि आपको बहुत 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 जल्दी देखने को मिलेगा। बहुत फास्ट कार्ड होता है, विक्ट्री का कार्ड होता है, सक्सेस का कार्ड होता है और ये कार्ड कहीं ना कहीं यही बता रहा है कि इस साल में आपकी सक्सेस, आपकी डिज़ायर, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो, Professional life हो, हर चीज़ आपको देखने को मिलेगी। Pile number three, so congratulations. मैं तो पहले ही आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस कर रही हूँ रीडिंग के पहले, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि by the end of June आपको हर चीज़ दिखने लगेगा ना जो आप अभी तक सोच नहीं पा रहे हो, क्योंकि ऐसे मुझे लग रहा है कि आप अब सोच भी नहीं रहे हो क्योंकि आप सरेंडर की एनर्जी में हो। ऑलराइट, ये तो बस मैं आपके थॉट कह रही थी कि अगर हम सोचते हैं ना कि मैंने तो सरेंडर कर दिया है, अब क्या होगा, आपने तो वो सोचना भी छोड़ दिया है, इसीलिए आपको ये चेंजेस देखने को मिलेगा। आप फिर एक टाइम पे सोचकर हंसोगे भी कि वाओ, मैंने जो किया वो टफ था मेरे लिए, बट इम्पॉसिबल नहीं था, बट क्योंकि आपने universe को ट्रस्ट किया है तो आपके लिए बेस्ट आएगा, बेस्ट। <laughs> क्योंकि आपने universe को कोई ऑप्शन नहीं दिया है ना, ये सबसे अच्छी बात है। काफ़ी लोग यहाँ पर हो सकते हैं जो ये रीडिंग को देख रहे हैं, फायर साइन के हैं आप, लियो, सैजिटेरियस, एरीज हो सकते हैं आप। इसके अलावा यहाँ पर जो मुझे एनर्जी मिल रही है फायर साइन के अलावा आप एक्वेरियस हो सकते हैं, टॉरस हो सकते हैं, यहाँ पे कैंसर की एनर्जी भी है और हम्म ओके, वर्गो की एनर्जी भी है यहाँ पर। हाँ जी, चलिए अब हम देखते हैं टैरो से आपके लिए पूरे साल की एनर्जी कैसी रहेगी। वाओ, फोर ऑफ वैंड्स। <laughs> गुड न्यूज़ है आपके लिए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी पाइल नंबर थ्री की यस गुड न्यूज़ है आपके लिए। ये साल कहीं ना कहीं आपको आपका जो डिज़ायर्ड पार्टनर है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि आपने सब कुछ सरेंडर कर दिया universe को, चाहे Relationship हो, चाहे आपकी Professional life हो, आपका जॉब हो, आपका करियर हो, आपकी फैमिली हो, आपने सब कुछ भगवान को दे दिया है, बोला कि बस आप देख लो। तो यस, इस साल में आपका जो डिज़ायर्ड पार्टनर है, जिसको आप डिज़र्व करते हो, जिनको जो आपको डिज़र्व करते हैं, जो एकदम करेक्ट सा है, क्योंकि जजमेंट है, अब कोई चीज़ पेंडिंग नहीं रहेगी, अब जो भी होगा ना वो बिल्कुल एंड रिजल्ट है। कहते हैं ना कि हम रिजल्ट का वेट करें, फाइनल एग्जाम है, रिजल्ट निकल गया, हम प्रमोट हो गए, तो बिल्कुल वो एनर्जी है और आपको आपका डिज़ायर्ड पार्टनर मिलने वाला है। काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो डिज़ायर्ड पार्टनर आपको मिलने वाला है, हो सकता है उनके साथ आपकी शादी की बात चले, शादी ठीक हो जाए, और हो सकता है इस साल के एंड तक आप दोनों की इंगेजमेंट हो जाए या फिर शादी होने के भी चांसेस हैं। हाँ, ये बहुत ही अचानक होगा और इस पर्सन को आप जानते हो, पाइल नंबर थ्री बहुत अच्छे से जानते हो। काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये हो सकता है आपके कोई फ्रेंड है जिनके लिए आपने कभी नहीं सोचा हो, एक्सपेक्ट ही नहीं किया हुआ, तो ये बिल्कुल एक्सपेक्ट दी अनएक्सपेक्टेड वाली एनर्जी है कि जिनको लेकर आपने कभी नहीं सोचा, क्योंकि आपने सरेंडर किया हुआ है ना, तो universe जो भी देगी आपको सबसे बेस्ट देगी, तो आपके लिए सबसे बेस्ट आउटकम होने वाला है। तो सबसे पहले आपके Relationship में चेंजेस आ रहा है, स्टेबिलिटी आ रही है। ये जो भी पर्सन होंगे इनकी और आपकी एनर्जी में काफ़ी सिमिलैरिटी होगी। मान लीजिए कि आप फायर साइन के हैं, ये पर्सन भी फायर साइन के होंगे, बहुत कुछ आपके और इस पर्सन के बीच में कॉमन होगा। ऑल्दो मैं लव रीडिंग नहीं कर रही हूँ, मैं पूरे साल की एनर्जी की बात कर रही हूँ, बट आपके लिए कार्ड ही आया है जिसको देखकर मैं एक्साइटेड हो गई हूँ। तो यस, कहीं ना कहीं ये बात करता है, मैं क्या बोलूँ, स्टेबिलिटी की, खुशी की, अबंडेंस की। जहाँ जहाँ फेल हुए हो ना, वहाँ वहाँ आप राइज करोगे। तो सबसे पहले Relationship को लेकर कार्ड आया है, तो यस, कहीं ना कहीं इसमें आप आगे बढ़ रहे हो। So congratulations pile number three, congratulations, शहनाइयाँ बज रही है बिल्कुल। <laughs> और बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड होगा ये पर्सन आपके लिए। universe के ऊपर छोड़ा है, universe कभी आपके साथ गलत नहीं कर सकती। नोन एनर्जी होगी आपके लिए। यस, ये देखो <laughs> जस्टिस का कार्ड आया है, तो यस, जस्टिस तो आपको मिलेगा ही, बहुत जल्दी मिलेगा, आपको दिखना शुरू हो जाएगा जनवरी के बाद से ही। काफ़ी लोगों को तो जनवरी के 15 के बाद से ही ये चेंजेस दिखेंगे, काफ़ी लोगों को जनवरी के बाद फरवरी में ये चेंजेस देखने शुरू हो जाएंगे, आपको ये चेंजेस देखने को मिलेगा। जस्टिस मिल रहा है आपको क्योंकि हर चीज़ में आपने लॉस देखा है। आपकी जॉब बहुत जल्दी चली गई होगी, आपने टफ टाइम देखा होगा, किसी अपने को आपने खोया होगा, जिनको अपना कहते थे उनको खोया होगा, दोस्ती खोई होगी, आपने बहुत कुछ खोया है। ये सरेंडर की एनर्जी का कार्ड ऐसे कोई नहीं सिलेक्ट कर सकता।
आपकी फैमिली में इश्यूज़ रहे होंगे, आपकी फैमिली, जो भी आपकी फैमिली, मुझे नहीं लगता कि आपकी जो पर्सनल फैमिली है, मतलब आपकी फैमिली में जो भी रहते होंगे उसमें बहुत ज़्यादा लोग होंगे, बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं आपके पर्सनल फैमिली में। तो यस, कहीं ना कहीं बहुत टफ टाइम आपकी पूरी फैमिली ने देखा है, ये उसके रिवॉर्ड का टाइम है। ये देखो मून, ये कार्ड कहीं ना कहीं बता रहा है कि आपने इमोशनली बहुत पेन सहा है, आप बहुत रोए हो, कभी किसी को दिखाया नहीं है, हमेशा सबके सामने टफ बनकर रहे हो। आपकी मॉम ने भी बहुत कुछ सफ़र किया है, इमोशनल इम्बैलेंस रहा है आपकी ज़िंदगी में। ये कार्ड कहीं ना कहीं ये भी बता रहा है कि इमोशनली भी लोगों ने आपको यूज़ किया है, इमोशनली भी आपको लोगों ने डैमेज किया है। बट मुझे इसके साथ ये भी नज़र आ रहा है ना कि अगर आपके पास्ट के कुछ कर्म, ठीक है, ये जो आपने टफ अगर सहा है इतने सालों तक, 2022 तक अगर मैं आपकी पूरी एनर्जी लेती हूँ, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये पूरी एनर्जी जो है आपके लास्ट सेवन टू एट इयर्स की है, सात से आठ साल की पीछे की एनर्जी है जो ऑलरेडी बीत चुकी है, उसकी एनर्जी है। और ये कहीं ना कहीं आपने इसीलिए सहा है ना क्योंकि एक टाइम आपकी ज़िंदगी में ऐसा भी रहा होगा। I know ये सुनने के बाद पता नहीं आपके साथ रेजोनेट करे या नहीं करे, ये मैसेज आ रहा है तो मैं बता रही हूँ। हो सकता है कि जब आप यंग थे, देखिए मैं ये नहीं कह रही कि आप जो रीडिंग देख रहे हो आप यंग नहीं हो, यहाँ पे हो सकता है काफ़ी लोग ऐसे हैं जो थर्टी प्लस है ये रीडिंग देख रहे हैं, तो हो सकता है जब आप कॉलेज स्टूडेंट रहे होंगे या फिर जब आपने you know graduation का टाइम आपका जब रहा होगा, आप बहुत मतवाले से रहे होंगे। आप लड़की हैं लड़के हो, इट डजेंट मैटर, मैं एनर्जी की बात कर रही हूँ। बहुत ही बिंदास, आपने किसका दिल दुखाया, आपने किसी को क्या बोला, कोई आपका इंतज़ार करता रहा, ये वो, आपने बहुतों को इग्नोर किया है, ये मैसेज मुझे ज़रूर मिल रहा है। तो इमोशनली आपने कहीं ना कहीं बहुत लोगों को तकलीफ़ पहुंचाई थी। जी हाँ, मुझे नहीं पता ये मैसेज किसके लिए है, अब आप जो देख रहे हैं आप ही के लिए ही मैसेज है। तो यस, तो इमोशनली आपने जिन जिन लोगों को हर्ट किया है ना, उसी का बस कह सकते हो कि आपने भुगतान किया है। I am so sorry guys. हाँ जी, तो इमोशनली कहीं ना कहीं जिन जिन लोगों को आपने हर्ट किया है ना, उसी का भुगतान आप कर रहे थे अब तक, और इसका टाइम अब ख़त्म हो गया, अब नहीं है, अभी ख़त्म हो चुका है। और I am very happy for you, I am literally very happy for you. Let's see what else, और क्या आता है। वाह, मैं तो इमोशनली हो गई थी। ओके, स्ट्रेंथ, यस, मैंने बोला भी था यहाँ पर काफ़ी लोग जो रीडिंग देख रहे हैं वो फायर साइन के हो सकते हैं। लियो की एनर्जी आई है, स्ट्रेंथ आपका बना रहेगा, ऑल्दो आपके अंदर स्ट्रेंथ है तभी आपने सरेंडर किया है, स्ट्रेंथ आपकी स्ट्रांग रहेगी। यही आपका मंत्रा है फॉर द ईयर 2023 कि कुछ भी हो स्ट्रेंथ बना कर रखिए। I know आपको पता है, फिर भी मैं कह रही हूँ इसे बना कर रखिए, universe पर भरोसा रखिए, कभी भी अपने आप को किसी गलत चीज़ में या गलत लोगों के सामने झुकने मत दीजिए। हो सकता है आपको एक टाइम पे ऐसा लगे कि आप उस भीड़ में अकेले ही खड़े हो, तो कोई बात नहीं, ये टाइम आपका है, ये समय आपका है और जो भी आपके साथ होगा वो बहुत अच्छा होगा। ऑल राइट, ओ वाह, एट एट आपके लिए एट नंबर सिग्निफिकेंट हो सकता है। तो यस, एट ऑफ वॉन्ड्स, आप जिस तरीके से कम्युनिकेट करते हो, आप जिस तरीके से बात करते हो, जिस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करते हो, यही चीज़ आपको बहुत आगे ले जाएगी। और ये कार्ड कहीं ना कहीं मुझे ये भी मैसेज दे रहा है कि हो सकता है कि आप बहुत अच्छा गाना भी गाते हो। किसके लिए मैसेज है मुझे नहीं पता, बाथरूम सिंगर हो या नहीं हो नहीं पता, गाना गाने का आपको बहुत शौक है। ऑल राइट, तो पहले ऐसा था ना कि जब आपका ये टफ टाइम चल रहा था, आपके थ्रोट चक्रा में इशू था, आपको अपने किसी को यू नो आप किसी को समझा नहीं पाए अपनी तकलीफ़ को, अपने दर्द को, कहीं ना कहीं उसी एनर्जी में आप रह गए। यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसे हैं, ये पूरा जो कॉम्बिनेशन बन रहा है अगर मैं देखूँ, आप में से कई लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो क्लेयरवॉइंट हो सकते हैं। यस, आपको सब पता है, सब दिखता है, इन्फिनिटी का साइन है आपके लिए यहाँ पर। तो यस, यहाँ पे काफ़ी लोग हैं जो क्लेयरवॉइंट है। Okay, we have six of swords. तो यस, मुझे ऐसा लग रहा है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ में जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं, नेक्स्ट सिक्स मंथ में आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आएगा और ये चेंज आएगा आपके लव Relationship में, आपके Relationship को लेकर। जिनके साथ भी आपकी शादी होगी, जिनके साथ भी आपका एक नया रिश्ता होगा, ऑल्दो मैंने जैसे कि बोला आप इस पर्सन को जानते होंगे, इस पर्सन की भी जर्नी ना कहीं ना कहीं आपकी जैसी सिमिलर रही होगी। बिल्कुल, मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बिल्कुल एक सी, बट नहीं, सिमिलर जर्नी रही होगी। उन्होंने भी टफ साइकिल देखे हैं, उनको भी जजमेंट का इंतज़ार रहेगा, उनको भी जस्टिस चाहिए, उन्होंने भी टफ देखा, उनकी भी फैमिली ने उन्हें सपोर्ट नहीं किया, ये वो, तो ये ये सारी चीज़ें रहेंगी और उससे आप बाहर निकल रहे हो। यहाँ पे दूसरा मैसेज ये भी मुझे एक कार्ड बता रहा है कि अगर वर्क रिलेटेड एरिया में आप कहीं आ, ऐसा सोच रहे हो कि जॉब चेंज के बारे में सोच रहे हो या फिर किसी नए जगह दूसरे शहर में अप्लाई के बारे में सोच रहे हो, तो ये भी आप मुझे करते हुए नज़र आ रहे हो। जॉब के लिए मुझे एक और यहाँ पर जो मैसेज आपके लिए नज़र आ रहा है वो ये आ रहा है ना कि आपकी आ, आपका जो टैलेंट है उसको ऐसे तो लोगों ने नोटिस करना स्टार्ट कर ही दिया है 2022 से ही आपके, you know, क्योंकि मुझे जॉब को लेकर काफ़ी प्लीजेंट वाइफ लग रहा है। आपके जॉब लाइफ में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आप वही करते हो जो आपको अच्छा लगता है। आप ऐसे पर्सन नहीं हो कोई ज़बरदस्ती कोई काम करो। तो यस, आपकी जॉब लाइफ अच्छी चल रही थी, इसमें आपको बैलेंस देखने को मिलेगा, यानी कि जो एक्वायर पोजीशन आप चाहते हो या फिर अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हो, अगस्त के बाद का टाइम आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और उसके बाद अगर आप कोई चेंजेस करते हो अपनी लाइफ में आपके लिए अच्छा रहेगा। यस, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, अभी आपके हो सकता है करंटली जब आप ये रीडिंग देख रहे हो आपकी सेविंग्स नहीं हो रही है, या फिर आपको ऐसा लग रहा है हमेशा पैसे पूरे ख़त्म हो जाते हैं, पैसे पूरे नहीं होते हैं, तो पैसे तो आ रहे हैं, स्टेबिलिटी तो आ रही है और ये स्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगा फेब्रुअरी के बाद से, फरवरी 2023 के बाद से आप सेविंग भी करना शुरू कर दोगे, ग्रह दिशा भी बदल रही है, चेंजेस भी आएंगे और आपको दिखेगा भी। ऑलराइट, दो कार्ड्स आए आपके लिए। वाओ, किंग ऑफ सोर्ड्स। ये कार्ड आपके लिए कहीं ना कहीं ये बात करता है कि से व्हाट यू फील, ठीक है, जो फील कर रहे हो उसी को बोलो। सामने वाले को बुरा लग रहा है, अच्छा लग रहा है क्योंकि सामने वाले को तकलीफ हो रही है इसलिए नहीं बोलो कि नहीं। अगर आपको लग रहा है ये गलत है, बोलो गलत है। अगर आपको लग रहा है ये सही है तो बोलो सही है। इस चीज़ का वेट मत करो कि सामने वाले को हर्ट होगा नहीं होगा। ठीक है, अपने बोलने के तरीके को थोड़ा बदल कर बोलो, बट सच बोलो। ऐसा मत बोलो कि सामने वाले का दिल दुख जाए इसलिए मैं कह रहा हूँ नहीं नहीं बहुत अच्छा है, बट आपको अच्छा नहीं लग रहा है। आपके लिए आउल स्पिरिट बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Pile number three for the year 2023। हो सकता है आपके फेवरेट बर्ड भी हो आउल, आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। मैसेंजर का काम करेंगे आपके लिए 2023 में। और ये आउल का कुछ मेजर रोल रहेगा आपके लाइफ में, आप ही को पता होगा इस आउल का क्या रोल है। इस आउल के साथ कुछ कनेक्शन रहेगा आपका, ठीक है, क्योंकि इमोशंस के कार्ड के नीचे आया है, यानी कि मून कार्ड के नीचे आया है। कुछ इमोशनल अटैचमेंट है इस आउल के साथ। हो सकता है कि आपके जो होने वाले पार्टनर है या फिर जो भी आपके डिज़ायर्ड पार्टनर है उनकी भी you know animal spirit guided spirit owl हो। ओके, अगला कार्ड है आपके लिए एम्प्रेस का, stability, financial stability, financial balance. और ऐसा भी आपको एक टाइम के बाद लगेगा ना कि जिस पर्सन को मैंने इतनी जगह पे ढूंढा वो मुझे यहाँ पे मिला, लेकिन ऐसे सिचुएशन मिला, ये था वो, मतलब आपको हंसी भी आएगी अपने आप पर कि वाओ, मैं कहाँ कहाँ नहीं अपने पार्टनर को ढूंढा, कहाँ कहाँ अपनी एनर्जी को चेंज नहीं किया और ये पर्सन जाकर मुझे मिला यहाँ पे, ये वो पर्सन है। तो हाँ जी, यही वो पर्सन है जो आपको मिलने वाले हैं, जो आपकी डिज़ायर्ड एनर्जी को पूरा करने वाले हैं, अकम्पलिश करने वाले हैं। आपके ट्रू पार्टनर, आपके ट्रू मैनिफेस्टर होंगे ये पर्सन। स्टेबिलिटी लाएंगे, आपके फैमिली में ग्रोथ होगा, आप अपने पर्सनल लाइफ में ग्रो करोगे और हर वो चीज़ अबंडेंस से भरा हुआ ये साल है आपके लिए। Wow, we have the sun card. अब देख लो सन का कार्ड आ ही गया है तो मैं क्या ही बोलूँ। ये देखो फिर से जजमेंट। वाओ, देखो मुझे रीडिंग में सबसे मज़ा ये आता है ना कि जिससे रीडिंग शुरू होती है उसी से universe रीडिंग को एंड करती है। तो हाँ जी, जजमेंट आपके लिए दो दो बार आया है। तो यस, सन है तो सन का मतलब ये है कि खुशियाँ ही खुशियाँ हैं आपके लिए। Pile number three, congratulations for that.
ऑल राइट, सन आ गया है तो सारे टफ साइकिल की एंडिंग हो रही है। जजमेंट से रीडिंग शुरू हुआ था और जजमेंट तो होगा, ये जजमेंट ईयर है आपके लिए 2023, so congratulations. Okay, seven of pentacles. Yes, although मैंने Relationship को लेकर आपको बोला था कि ऑप्शंस तो आपके पास बहुत रहेंगे, बट अब जो universe आपको देगी ना वो ऑप्शन नहीं देगी, वो फाइनल आंसर देगी। कंफ्यूज मत होना। वी हैव अ पेयर, ये देखो किंग ऑफ सोर्ड्स के साथ क्वीन ऑफ सोर्ड्स, जैसे आप होंगे बिल्कुल आपकी ट्रू कॉपी होंगी। जो भी अगर आप मेल हैं फीमेल हैं, डजेंट मैटर, एनर्जी आप दोनों की बहुत सेम रहेगी, बहुत ट्रेट्स आप दोनों के सेम रहेंगे। ऐसा लगेगा कि बस मेल और फीमेल वर्जन हो एक दूसरे के। ओके, जैसा आपसे रेजोनेट करे आप वैसे लेना। ऑल राइट, नहीं मैं थोड़ा सा और शफल करूँगी। बिल्कुल ये पर्सन भी स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलने वाले में से होंगे या बोलने वाले में से होंगी, कभी you know, अ, रुकेंगे नहीं। ऑल्दो इनकी भी जर्नी बहुत टफ रही है जैसे कि मैंने आपको बोला था। तो यस, ये भी कहीं ना कहीं स्पष्ट वक्ता होंगे या होंगी। यस, यहाँ पे अगर आपको जैसे कि मैंने बोला था कि लोगों का सपोर्ट नहीं मिल रहा था, लोगों का ध्यान आपके तरफ नहीं था, या फिर लोगों ने बहुत सारे ऑब्स्टिकल अगर आपको दिए हैं ना, इस ऑब्स्टिकल से भी आप बाहर निकल रहे हो। हर चीज़ का सोल्यूशन आपको मिलेगा। पाइल नंबर थ्री, बहुत अच्छा कार्ड आपने चूज़ भी किया है और उसका आउटकम भी बहुत अच्छा है। जिन जिन लोगों ने आप पर सवाल उठाए हैं, उंगली उठाई है, जिन जिन लोगों ने कहीं ना कहीं आपको you know question किया है कि आप गलत हो, आप यहाँ गलत हो, आपको तो कुछ नहीं आता, ये वो, सबको जवाब मिलेगा और ये आप, आप नहीं दोगे, ये universe देगी। यस, सेलिब्रेट कर रहे हो आप। ऑल राइट, आप सेलिब्रेट कर रहे हो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और काफ़ी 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 फ्रूटफुल रहेगा ये साल। और इस साल के अंत तक यस आपको आपका डिज़ायर्ड पार्टनर मिलेगा, आपके जॉब में स्टेबिलिटी आएगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपकी फैमिली खुश होगी और अगर फैमिली खुश होगी तो आप तो खुश होगी। वाह, we have queen of pentacles also. तो यस, कहीं ना कहीं ये कार्ड बात करता है कि हाँ जी, आपकी अगर, अ, फैमिली में अगर ऐसे कोई प्रॉब्लम रहे हैं जहाँ पे आपको लगा कि आपने अपनी मॉम का दिल दुखाया है या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है, सारी एनर्जी स्टेबल आई है। ऑल राइट, यानी कि स्टेबिलिटी। ये कार्ड ये भी बताता है, अगर मैं पूरे कॉम्बिनेशन को देखूँ तो यस, जो पर्सन भी आपकी लाइफ में आ रहे हैं ना, वो कहते हैं ना लक्ष्मी, तो हाँ जी लक्ष्मी आ रही है आपकी ज़िंदगी में। ऑल राइट, आपसे जैसे रेजोनेट करे वैसे ही लेना। चलिए देखते हैं मेजर अरकाना से आपके लिए, आई एम सॉरी मैं मेजर अरकाना क्यों कह रही हूँ, एनर्जी ऑरेकल से आपके लिए कौन सा कार्ड आते हैं। Let's find out. We have magician and the mirror. Yes, पूरे साल आपकी एनर्जी बहुत अच्छे से काम करेगी, बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट करेगी।
All right, अगला है आपके लिए women holding a heart. Yes, कोई तो ऐसा आ सकता है। नंबर फोर आपके लिए बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो सकता है। इस पर्सन का नंबर फोर से ताल्लुक हो सकता है। एंजल ऑफ बैलेंस, आपके लाइफ में बैलेंस भी आ रहा है। Man holding a coin, yes, कहीं ना कहीं ये पर्सन भी बहुत ज़्यादा पैसे रुपए से अबंडेंट हो या नहीं हो, मन से बहुत ज़्यादा अबंडेंट होंगे, आपको मिलेंगे। आप दोनों मिलकर अपनी जर्नी को स्टार्ट करोगे और आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा। जो बैलेंस आप ढूंढ रहे थे, इस पर्सन की एनर्जी काफ़ी स्टेबल होगी जब ये आपसे मिलेंगे। ऑल राइट, एम्बिशियस होंगे और बहुत अच्छा रहेगा। We have humour. I choose to focus on the lighter side of life. Yes, तो आपके लिए कार्ड ये बता रहे हैं कि आपके लाइफ में जो भी सिचुएशन है जिसको लेकर कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा स्टक थे, उससे आप बाहर भी आ रहे हो, आपके लिए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये कार्ड यहाँ पर ये भी बता रहा है कि आपके लाइफ में जो ट्रबल रहे हैं, जिसको लेकर कहीं ना कहीं आप फोकस नहीं कर पा रहे थे अपने लाइफ में, जिसको लेकर लोगों ने बहुत सारे सवाल उठाए हैं आपके लाइफ में, उससे भी आप बाहर आ रहे हो। All right, we have trust. तो अगर आपको किसी ना किसी चीज़ को लेकर ट्रस्ट इश्यूज़ रहे हैं, ये देखो सक्सेस का कार्ड है, अगर आपको किसी ना किसी चीज़ को लेकर सक्सेस सॉरी ट्रस्ट इश्यूज़ रहे हैं, ट्रस्ट इश्यूज़ से भी आप बाहर आ रहे हो और बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में। ट्रस्ट कीजिए चीज़ों को। ऑल राइट, फोकस कीजिए लाइटर साइड ऑफ लाइफ को, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। लेट्स सी अब आपके लिए क्या है एंजल का मैसेज। स्पिरिचुअल ग्रोथ, स्पिरिचुअली आप ग्रो कर रहे हो। Wow, we have friendship and union. आपकी फ्रेंडशिप एंड यूनियन भी हो रही है। मैंने बोला था कि आपको कोई आपका फ्रेंड मिलने वाला है as a partner. And we have power and intention. Yes, आपका पावर बढ़ने वाला है। All right, so yes, pile number three, ये थी आपकी रीडिंग। होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Take care, bye bye.